Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको चार सिलाई में बनने वाला एक बहुत ही प्यारा सा इजी नीटिंग पैटर्न बनाना बताऊंगी। केवल चार सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है और डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने एट के मल्टीपल पे यानी आठ के गुणा पे फंदे रखने हैं। तो ये डिज़ाइन जो है आप ऑल प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो, किसी भी स्वेटर पे आप इस डिज़ाइन को बना सकते हो। देखिए आठ आठ करके हमने फंदे लेने हैं, प्लस हमने लास्ट में सात फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं, ठीक है। पूरी सिलाई पे आठ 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 करके फंदे लेंगे और सॉरी सात फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे, सेवन स्टिचेस हमने एक्स्ट्रा इसमें डालने हैं। ये देखिए इसकी राइट साइड और ये इसका बैक साइड है। उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखाई देता है, फ्रंट साइड से ये ऐसे दिखाई देता है। तो चलो इसे बनाते हैं। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने इस पे तेईस फंदे डाले हैं, सोलह फंदे मैंने डिज़ाइन के लिए डाले हैं, आठ आठ फंदे दो बार मैंने इसमें डाले हैं, सोलह फंदे डिज़ाइन के लिए हैं और सात फंदे एक्स्ट्रा हैं। तो इस तरह से ये टोटल तेईस फंदे, ट्वेंटी थ्री स्टिचेस पूरे हैं। दो डिज़ाइन इस पे बनेंगे, दो डिज़ाइन मैं आपको इस पे बना के बताऊंगी, एक और दो, ठीक है। तो आपने भी इसी तरह एट के मल्टीपल पे यानी कि आठ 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 करके फंदे रखने हैं, प्लस सात एक्स्ट्रा आपने डालने हैं। तो चलो बनाते हैं। पहली सिलाई हमने सीधी तरफ से यानी कि राइट साइड से बनानी शुरू करनी है। तो ध्यान से देखिएगा, फर्स्ट रो राइट साइड, पहला फंदा एज स्टिच है, इसे सीधा उतारेंगे। इसके बाद पांच फंदे सीधे बनाएंगे। ध्यान से देखिएगा, चार सिलाई का कुल टोटल ये डिज़ाइन है। दो, तीन, चार, पाँच, एज को छोड़ के पांच फंदे सीधे बनाएंगे। इसके बाद देखिए आगे जो ये तीन फंदे हैं, इन तीन फंदों पे हमने तीन फंदे बनाने हैं। तो देखिए शुरू के दो फंदों को इस तरह से लेंगे और इन्हें इन्हें इस तरह से पलट के इस सिलाई पे रख देंगे ऐसे। फिर इन दो और एक ये तीन, तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे और तीनों फंदों को हम बैक लूप से बनाएंगे इस तरह से। तीन का हम यहाँ पे तीन फंदा बनाएंगे, एक फंदा ये, इन फंदों को हमने लूज बनाना है, दो फंदा ये, सिलाई पे धागा घुमा के दो फंदे हो गए। फिर से इन्हीं तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे और एक फंदा और यहाँ पे बनाएंगे, यानी कि हमने यहाँ पे तीन के तीन देखिए बना दिए हैं। तो इस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक ये आठ फंदों का डिज़ाइन है। इन्हीं आठ फंदों के डिज़ाइन को हमने बार बार रिपीट करना है पूरी सिलाई में फर्स्ट रो में। फिर से पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे बनाने के बाद एक, दो, दो फंदों को हम इस तरह से सिलाई डालेंगे और इन दोनों फंदों को इस तरह से पलट के इस सिलाई पे रखेंगे। फिर दो ये और एक ये, इन तीनों फंदों पे सिलाई डालेंगे और इन तीन फंदों को पीछे से बुनेंगे। अब इन्हें तीन फंदे हमने बनाने हैं, एक ये, दूसरा ये और तीसरा फिर से इसे इस तरह से बनाएँगे। तीन फंदों के यहाँ पे हमने तीन फंदे बनाने। तो इस तरह से करते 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 लास्ट में हमारे यहाँ पे छः फंदे बचेंगे। पांच फंदे हमारे डिज़ाइन के हैं और एक एस स्टिच है। तो इन छः के छः फंदों को हमने सीधा बनाना है। तो देखा इस तरह से ये हमारी पहली सिलाई बुनी जाएगी। फर्स्ट रो हमने इस तरह से यहाँ पे बनानी है, ठीक है। अब देखिए सेकंड रो बैक साइड, पहला फंदा एस स्टिच है, इसे स्लिप करेंगे। इसके बाद पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएंगे। सारे फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। ये देखिए यहाँ पे ये सेकेंड रो ओवर हो गई, पूरी उल्टी उल्टी बना के हमने इसे पूरा करना है। अब देखिए थर्ड रो राइट साइड, तीसरी सिलाई सीधी तरफ से, पहला फंदा एस स्टिच है, इसे सीधा उतारेंगे। इसके बाद सारी सिलाई, पूरी सिलाई हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। इस साइड हमने सीधी तरफ से थर्ड रो पूरी उल्टी उल्टी बनानी है। देखिए ये हमारे तीन जो डिज़ाइन के फंदे हैं इन्हें भी हम उल्टा ही बनाएंगे। ये हमारी थर्ड रो यहाँ पे उल्टी उल्टी बन गई। लास्ट का एस स्टिच सीधा बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये थर्ड रो भी इस तरह से हमने उल्टी बना के इसे कंप्लीट करना है। अब देखिए फोर्थ रो बैक साइड, चौथी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, ये हमारा एस स्टिच है। इसके बाद पूरी सिलाई हमने उल्टी उल्टी बनानी है। उल्टी तरफ से हमने हर बार उल्टा उल्टा ही बनाना है। उल्टी तरफ से हमारा कोई भी डिज़ाइन नहीं है, हर बार हमने उल्टा उल्टा ही बनाना है। केवल सीधी तरफ से हमारा डिज़ाइन डलेगा और उल्टी तरफ से उल्टा उल्टा ही बुना जाएगा।
स्टिच को भी उल्टा ही बनाएँगे। तो देखा आपने, ये चार सिलाइयाँ यहाँ पे पूरी हो गई हैं। तो देखो ये चार सिलाइयों का ही डिज़ाइन है। देखा आपने कितना आसान डिज़ाइन है, चार सिलाई का है, लेकिन जो डिज़ाइन है हमारा वो केवल हमारा फ़र्स्ट रो में डलेगा। फ़र्स्ट रो में ही हमने डिज़ाइन बनाना है, सेकंड रो हमने बैक साइड से उल्टा उल्टा बनाना है, थर्ड रो हमने राइट साइड से उल्टा उल्टा बनाना है और फोर्थ रो हमने बैक साइड से उल्टा उल्टा बनाना है। इतना आसान ये डिज़ाइन है, बनाने में भी आसान है और बनने के बाद भी ये बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। फिर से हमने ये चार फ़र्स्ट रो यहाँ पे रिपीट करनी है, पहली से और चौथी सिलाई तक बार बार रिपीट करते जाएँगे। तो देखिए इस तरह से इसका लुक आएगा, इस तरह से ये बन के हमारा आएगा। तो फिर बनाइए अपने स्वेटर में इस डिज़ाइन को और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching, bye bye.